इसराइल और इरान के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है खबर है कि इरान इसराइल पर डारेक्ट अटेक की तयारी कर रहा है और इसके लिए वो तीन देशों के साथ मिलकर कुछ बढ़ा करने बाला है इरान का आदेश इसराइल पर सीधा हमला इस वक्त पूरा इरान इसराइल से भीचन हमला लेने के लिए तड़प रहा है इस वक्त पूरा इरान हमाश चीफ इसमाईल हानिया के हत्या से बॉख लाया हुआ है किसी को समझ में नहीं आ रहा कि इसराइल ने इरान की राजधानी तेहरान में हानिया को बेहद सुरक्ष तिमारत में कैसे मार दिया पचास साल में ऐसा पहली बार हुआ है कि इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने इसरेल पर भीशन हमला करने का आदेश दे दिया है जमीन में हानिया का थाभूत अरब में विश्वयुत हमास पॉलिटिकल विंग के चीफ एसमाईल हानिया के हत्या का बदला लेने के लिए इरान उतावला है अब इरान के सुप्रीम लीडर ने आई आर जीसी और इरान आर्मी को आर्डर दिया है कि वो बदले की तैयारी करें नियुयॉयॉक टाइम्स के मुदाबिक इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने इसरेल पर सीधे अटैक करने का आदेश जारी किया है सुप्रीम लीडर ने हानिया की मौत के बाद ही कहा था कि इसरेल को हमारे महमान को मारने की कीमत चुकानी होगी हत्या के बाद सुप्रीम लीडर के घर इरान के टॉप अधिकारियों की बैठक होई है माना जा रहा है कि इसी बैठक में बदला लेने का फैसला लिया गया है ताजा खबरों से लग रहा है कि इरान इस्रेल पर एक बड़ा हमला कर सकता है नियो यॉक टाइम्स ने तीन इरानी अधिकारियों के हवाले से खबर दी है और दावा किया है कि इरान के सुप्रीम लीडर आयतला खामनेई ने कहा कि वो हानिय की मौद का बड़ा लेंगे और एस्रेल पर सीधा हमला करेंगे खामनेई ने ये भी कहा कि हानिया के हत्या करके अपराद ही यहूदी शासन ने अपनी सजा का आधार तयार कर लिया है हानिया हमारे प्रिय महमान थे जिनकी हमारी जमीन पर हत्या कर दी गए उनका बदला लेना हमारा करतब बे रजीम सह्यूनी जनायतकार वद तरोरीस बा एन अगदाम जमीनेग मुजाजात सख्टी रा बराग खुद फराहम साथ वखुन खाही औरा के दर हरीम जम्हूरी एसलामी एरान बे शहादत रसीद वजीफे खुद मीदानी पनूत निकदेनू मिकोल जिराश ही सुप्रीम लीडर आयतॉला खामनेई के आदेश के बाद से एरान ने इसरेल पर बड़ी जंग की तयारी शुरू कर दी है इसके संकेत साफ साफ दिखने लगे है एरान में एक मस्जिद पर लाल जंडा फैरा दिया गया है इरान के कूम में अतिहासिक जामकरन मस्जिद पर लाल रंग का जंडा फैरा गया है जो युद्ध का संकेत है इरान पहले भी इसरेल पर सीधे अटैक कर चुका है लेकिन तब उसके सभी रॉकेट्स और ड्रोन इसरेल और उसकी अलायंस फोर्सेज ने रोग दिये थे इरान के मिलिटरी कमांडर इसी तरह का इसरेल पर दूसरा हमला करने की तयारी में जुट गए है खबर ये भी है कि मिलिटरी कमांडर हमले के उन तरीकों को तलाश रहे हैं जिनमें आम नागरिकों की जान न जाए इरान इस बार अपने प्रोक्सी के साथ मिलकर हमले को अंजाम देने की तयारी कर रहा है अगर इसरेल के ओपर सीरिया, इराब, यामन, लेबनान और इरान की और से एक समय में अटैक होता है तो उसके एर डिफेंस को उन्हें रोक पाना मुश्किल होगा जानकार मानते हैं कि सैकणों रोकेट्स में से अगर दो तीन रोकेट इसरेल के एर डिफेंस को भीद कर शेहरों में गरते हैं तो इरान कह सकता है कि उसने हानिया की मौत का बदला ले लिया है इस से पहले भी इरान ने इसरेल से बदला लेने का ऐलान किया था तब 3 जनवरी 2022 को एरानी कुछ्ट्स फोर्स के शीर्ष कमांडर जनरल कासम सुलमानी की हत्या के बाद जामकरन मस्जिद पर लाल जंडा लहराया गया था। इरानी कमांडर कासम सुलमानी को साल 2022 में राश्चोपती ट्रम्ट के आदेश पर जान से मार दिया गया था। कासिम सुलेमानी एराक में एक अमेरिकी एर स्ट्राइट में मारे गये थे। इसी साल पांच जन्वरी को भी मस्जिद पर लाल जंडा लगाया गया था, जब कासिम सुलेमानी के मौत की भरसी पर आयोजी तेक कारिकम में जबरदस्ट बम विस्पोट हुआ था, जिसमें 80 से साधा इरानी मारे गये थे, यानि इरान अब इस्रेल से बतला लेने जा रहा है, इसमें कोई शक नहीं रह गया है। इसरेल ने हमाज चीफ फानिया को मार कर एक तीर से चार निशाने लगाए हैं, हमास, हेजबुल्ला, हूथी और इरान इन चारों को इसरेल ने एक साथ चैलेंज किया है कुछ जानकारों का मानना है कि इसरेल चाहता है कि लगभग 10 महीने के गाजा जंग में जिस तरह से हमास का लगभग सपाया किया गया है ठीक उसी तरह से इरान, यमन, सीरिया, लेबनान में मौजूद बाकी दुश्मनों को भी ठीकाने लगा जाए क्योंकि इसरेल जानता है कि दोबारा से अपने दुश्मनों के खिलाब एतनी बड़ी जंग शुरू करना जरा भी आसान नहीं होगा इसी लिए जहां इसरेल ने 30 जुलाई को हेजबुला के नमबर दो कमांडर फौज शोकर को बेरूत में मारा तो वहीं 31 जुलाई को इरान की राजधानी तेरान में हमास चीफ हानिया को मेसाइल हमले में मार दिया गया एक रिपोर्ट में चौकाने वाला दावा हुआ है कि मेडिलीस्ट की वेबसाइट आमवास मीडिया ने दावा किया है कि हानिये की हत्या में उनके बौडिगार्ड का हाथ हो सकता है इससे पहले फार्स न्यूज एजन्सी ने बताया था कि हानिये उत्तरी तेहरान में इरान इराक युद के रिटाइट सैनिकों के लिए बनी एक इमारत में अपने बौडिगार्ड के साथ ठहरा था ये भी बताया गया कि इरान हानिया की करीबी सुरक्षा टीम पर दोश मढ़ रहा है जिसका अर्थ ये निकाला जा रहा है कि उनके यहां पर ठहरने और दूसरी जानकारी उसके करीबी लोगों ने लीग की है ये शक इसलिए पैदा हो रहा है क्योंकि फिलिस्तीनी इसलामिक जिहाद आतनक्वादी समों का नेता जियाद अल नकला उसी इमारत में एक अलग मंजिल पर रह रहा था लेकिन उन्हें निशाना नहीं बनाया गया सिर्फ इस्माइल हानिया की टार्गेट किलिंग की गई